भारत चीन के बीच लगातार तनाव जारी है, लेकिन ड्रैगन को खत्म करना अब इसलिए भी जरूरी है क्योंकि अब भारत का ये पड़ोसी देश पूरी दुनिया पर खतरा बनने लगा है। अमेरिका को अब उसकी ताकत के बारे में जो कुछ पता चला है, उससे सुपर पावर के पैरों के नीचे से जमीन खिसक चुकी है। अमेरिकी रक्षा मंत्रालय ने एक नई रिपोर्ट जारी की है, जिसमें पेंटागन ने चीन की बढ़ती ताकतों का पूरा ब्यौरा दिया है। इसमें चीन के न्यूक्लियर हथियारों के बारे में बेहद चौंकाने वाले खुलासे किए गए हैं। चीन की जल, थल और नभ की सेना की शक्ति का पूरा ब्यौरा दिया गया है। सबसे हैरान करने वाला खुलासा चीन की नेवी को लेकर किया गया है। अमेरिका की रिपोर्ट के मुताबिक चीन ने नेवल पावर में अमेरिका को भी पीछे छोड़ दिया है और अगले 10 साल में अपने परमाणु शक्ति दोगुनी करने का टारगेट सेट कर चुका है। दोस्तों, ये रिपोर्ट पूरे विश्व के लिए एक बुरी और खतरनाक खबर है। चीन अपनी सेना की आधुनिकीकरण के चलते अब वो अमेरिका और रूस को भी कड़ी चुनौती दे रहा है। चीन, अमेरिका और रूस के बीच मौजूदा वक्त में आधुनिक हथियारों को लेकर होड़ मची हुई है। राष्ट्रपति शी जिनपिंग के नेतृत्व में चीन ने अपनी सेना पर बहुत अधिक निवेश किया और आज यह दुनिया की सबसे मजबूत सैन्य ताकत बनने की ओर तेजी से अग्रसर है। सुपर पावर बनने को बेताब शी जिनपिंग के लिए यह काफी नहीं है। चीन अपनी सेना को दो हज़ार उनचास तक वर्ल्ड क्लास मिलिट्री बनाने की होड़ में पूरी ताकत झोंक चुका है। शी जिनपिंग के खौफनाक प्लान का अंदाजा आप इससे लगा सकते हैं कि कम्युनिस्ट सरकार के मुखपत्र ग्लोबल टाइम्स ने हाल ही में यह दावा किया था कि चीन को अब अपने न्यूक्लियर हथियारों की संख्या 1000 करने की जरूरत है। हालाँकि दोस्तों, Stockholm International Peace Research Institute के मुताबिक परमाणु हथियारों के मामले में अमेरिका और रूस अभी भी चीन से काफी आगे हैं, जहाँ अमेरिका के पास अट्ठावन और रूस के पास 6375 परमाणु हथियार मौजूद हैं। इस आंकड़े के हिसाब से ड्रैगन के जंगी खाने में अभी 320 न्यूक्लियर हथियार मौजूद हैं, जबकि भारत के पास 150 एटम बम हैं। आइए जानते हैं चीन के पास उपलब्ध सबसे आधुनिक हथियारों के बारे में और हथियारों की होड़ में ये चीन के लिए कितने उपयोगी हैं। नंबर एक, नौसेना का सबसे शक्तिशाली हथियार। दोस्तों, चीन अपनी नौसेना को और ज्यादा ताकतवर बनाने के लिए आधुनिक हथियारों का निर्माण कर रहा है। पिछले साल दिसंबर में सोशल मीडिया पर कुछ तस्वीरें पोस्ट की गई। इन तस्वीरों के साथ यह भी बताया गया कि चीन की नौसेना के पास युद्ध में इस्तेमाल होने वाला सबसे आधुनिक हथियार है। इसके जरिए हाइपरसोनिक स्पीड से हमले किए जा सकते हैं। पानी के जहाज पर तैनात इस आधुनिक रेलगन के जरिए ढाई किलोमीटर प्रति सेकंड की रफ्तार से 200 किलोमीटर तक की दूरी के लक्ष्य को निशाना बनाया जा सकता है।
सीएनबीसी की एक रिपोर्ट के अनुसार ये हथियार साल 2025 तक युद्ध के मैदान में मोर्चा संभालने के लिए तैयार हो जाएगा। वैसे तो अमेरिका अपनी सरजमीन पर रेलगन बनाने का काम कर रहा है। इसके अलावा रूस और ईरान भी इस तकनीक के प्रति इच्छुक हैं। लेकिन इन तमाम देशों से पहले चीन ने अपनी नौसेना को मजबूती देने के लिए बढ़त हासिल कर ली है। नंबर दो, हाइपरसोनिक हथियार। दोस्तों, अगस्त 2018 में चीन ने एक हाइपरसोनिक एयरक्राफ्ट के परीक्षण की बात कही थी। साउथ चाइना मॉर्निंग पोस्ट के शब्दों में कहा गया कि ये एयरक्राफ्ट किसी भी तरीके से मिसाइल डिफेंस सिस्टम को तोड़ने में कारगर है। वेव राइडर एक ऐसा एयरक्राफ्ट है जो वायुमंडल में उतरते समय शॉक वेव का इस्तेमाल करता है। ये शॉक वेव तब उत्पन्न होती हैं जब एयरक्राफ्ट ऊंचाई पर पहुंचकर तेज गति से उड़ान भरता है। स्टोरी स्काई टू चीन का पहला हाइपरसोनिक एयरक्राफ्ट नहीं है, बल्कि इसका उपयोग हाइपरसोनिक ग्लाइड वाहनों के परीक्षण के लिए साल 2014 से किया जा रहा है। यही वजह है कि वेव राइडर तकनीक के परीक्षण में भी इसका प्रयोग किया गया। साल 2017 में चीन ने एक हाइपरसोनिक मिसाइल की घोषणा की थी। इसका नाम डी एफ सेवनटीन था और ये डोंगफेन का हिस्सा था। इस मिसाइल की रेंज 1800 किलोमीटर से 2000 किलोमीटर बताई गई। दोस्तों, वो तकनीक जिसके लिए रेस में है चीन और अमेरिका। चीन अमेरिका का ट्रेड वॉर दुनिया को गरीब बना देगा। नंबर तीन, चीन का अपना मदर ऑफ ऑल बॉम्ब। दोस्तों, पिछले महीने चीन ने एक नए तरह के हवाई बम से दुनिया को रूबरू कराया। इसे मदर ऑफ ऑल बम कहा गया। एक वीडियो में चीन की हथियार इंडस्ट्री की प्रमुख कंपनी नॉर्निको ने दिखाया कि इस बम को एच सिक्स के बॉम्बर के जरिए आसमान से गिराया गया, जिससे बहुत बड़ा धमाका हुआ। चीन के इस बम का आकार पांच से छह मीटर लंबा है, जबकि इसकी तुलना में अमेरिकी बम करीब दस मीटर लंबा है। वो लंबा होने के साथ साथ हल्का भी है, जिस वजह से उसे कहीं भी ले जाना ज्यादा आसान है। इसके अलावा रूस के पास भी इस बम का अपना संस्करण है। वो इसे फादर ऑफ ऑल बम कहते हैं। ये अमेरिकी बम की तुलना में अधिक बड़ा और जहां गिराया जाता है वहां शॉक वेव से अधिक बड़ी आग का गुबार पैदा कर देता है। ये है अमेरिका की चिंता। दोस्तों, अमेरिका की चिंता की सबसे बड़ी वजह है चीन की मिसाइल क्षमता। पेंटागन की ताजा रिपोर्ट के मुताबिक पीपल्स लिबरेशन आर्मी के पास जमीन से मार करने वाली 1250 बैलिस्टिक और क्रूज मिसाइल हैं, जिनकी मारक क्षमता 5500 किलोमीटर तक है, जबकि अमेरिका के पास सिर्फ पारंपरिक बैलिस्टिक मिसाइल है, जिनकी मारक क्षमता सिर्फ 70 से 300 किलोमीटर तक है। और सुपर पावर होने के बावजूद अमेरिका के पास जमीन से मार करने वाली कोई भी क्रूज मिसाइल नहीं है। इसके अलावा चीन के पास एस चार सौ और एस तीन सौ जैसी लंबी दूरी तक मार करने वाले अत्याधुनिक रूसी मिसाइलों का सबसे बड़ा जखीरा मौजूद है। यही वजह है कि चीन की सामरिक ताकत ने अब अमेरिका की भी नींद उड़ा दी है, क्योंकि दोस्तों 5500 किलोमीटर तक की मारक क्षमता वाले ड्रैगन की बैलिस्टिक मिसाइलें आसानी से चीन के आसपास मौजूद अमेरिकी ठिकानों को निशाना बना सकती है।
ये मिसाइलें अमेरिकी ठिकानों को नास्ते-नाबूद कर सकती है। चीन की नौसेना अमेरिका से है ताकतवर। दोस्तों, जापान से लेकर ताइवान तक और फिलीपींस से लेकर भारत तक अमेरिका के विशाल जंगी जहाज अपने मित्र देशों की ड्रैगन से रक्षा के लिए ढाल बनकर नीले रण क्षेत्र में तैनात हैं। लेकिन अमेरिका को भी यह मालूम है कि समुद्री ताकत में चीन उससे कहीं आगे निकल चुका है। अमेरिका के रक्षा विभाग ने अपनी सालाना रिपोर्ट में इसकी पुष्टि भी कर दी है। Deputy assistant secret of defence Chad Sbragia ने बताया कि सुपर पावर अमेरिका की नौसेना बेड़े में जहाँ दो सौ तिरानवे जंगी जहाज मौजूद हैं, अमेरिका के पास इससे कहीं ज्यादा 350 युद्धपोत तैयार हैं और पेंटागन का अनुमान है कि अगले 10 साल में यह आंकड़ा 360 को पार कर जाएगा। यानी दुनिया की सबसे शक्तिशाली देश बनने का ख्वाब देखने वाले चीन को समुद्र में चुनौती देना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन हो जाएगा। इसके संकेत तो अभी से मिलने लगे हैं। प्रशांत महासागर से लेकर हिंद महासागर तक चीन लगातार अपने नौसैनिक शक्ति का प्रदर्शन कर रहा है। जंगी जहाजों से आसमान में मिसाइल उड़ाकर ड्रैगन कभी जापान के साथ आइलैंड के अपने पुराने विवाद को जिंदा करता है, तो कभी कृत्रिम आइलैंड की लड़ाई में फिलीपींस जैसे पड़ोसी देशों को धमकाता है। और तो और चीन की हेकड़ी से परेशान ताइवान की ताकत बनकर जब अमेरिका के एयरक्राफ्ट कैरियर युद्धपोत दक्षिण चीन सागर में उतरते हैं, तब भी ड्रैगन अपनी आदतों से बाज नहीं आता। नीले समुद्र में दनादन मिसाइलें दागकर वो अमेरिका को भी आँखें दिखाता है। कभी यूएस मरीन के अहम अधिकारी रहे चैड सरबेगिया ने साफ किया कि समुद्र में अपनी असीम ताकत के बल पर ही ड्रैगन अपने पड़ोसी मुल्कों से जमीन के नए-नए विवाद खड़े कर रहा है। अमेरिका बनाम रूस बनाम चीन। दोस्तों, हथियार की रेस में चीन, अमेरिका और रूस काफी तेजी से आगे बढ़ रहे हैं और हथियारों की ये रेस पूर्वी प्रशांत क्षेत्र में महाशक्तियों के बीच बढ़ते तनाव की जमीन बन रहा है। तीनों देश नए परमाणु टेक्नोलॉजी के विकास सहित तीनों सेनाओं के स्ट्राइक पावर को बढ़ाने का काम कर रहे हैं ताकि वो खतरनाक तरीके से हमला कर सके। रूस और चीन ने हाल के वर्षों में नए और ज्यादा शक्तिशाली आईसीबीएम को लॉन्च किया है, जो हजारों मील दूर लक्ष्य पर कई परमाणु हथियारों से स्ट्राइक करने में सक्षम है। दोस्तों, अब आप हमें बताइए कि क्या आपको ये बातें पहले से पता थी? अगर नहीं तो इनमें से कौन सी बात आपको सबसे ज्यादा इंटरेस्टिंग लगी? तो दोस्तों, हमारे इस वीडियो में हमने आपको बहुत सी बातें बताने की कोशिश की। अगर आपको हमारी ये कोशिश अच्छी लगी तो प्लीज लाइक करें इस वीडियो को और ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। बने रहिए हमारे साथ, हम जल्द मिलेंगे एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ।